नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल सेठी। आज हम बात करेंगे डायबिटीज़ इन प्रेगनेंसी, जिसे हम gestational diabetes भी कहते हैं। Gestational diabetes ये एक टाइप वन का प्रकार है। टाइप वन यानी जिसमें पैनक्रियाज सही से काम नहीं करते हैं, इंसुलिन सही से बनता नहीं है। क्या टाइप टू आपको प्रेगनेंसी में दिखेगा? हाँ, वो भी दिखेगा, लेकिन अगर आप डायबिटीज़ के केसेस इन ऑल देखें प्रेगनेंसी में, हंड्रेड परसेंट जो केसेस हैं उसमें से दो परसेंट से थ्री परसेंट जो है वो टाइप टू के होंगे, ज़्यादातर टाइप वन के होते हैं। टाइप वन क्यों? तो जब हमारे शरीर में प्रेगनेंसी की वजह से हार्मोनल चेंजेस आते हैं, पैनक्रियाज ये भी एक ऑर्गन है जो हार्मोन्स के साथ काम करता है। हार्मोन्स कौन से? अल्फा सेल, बीटा सेल से, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस से बनने वाले इंसुलिन और लेप्टिन हार्मोन। तो जब हमारे शरीर में पिट्यूटरी ग्लैंड से थायराइड ग्लैंड तक, थायराइड ग्लैंड से यूट्रस तक हार्मोन्स में चेंजेस आते हैं, कई बार ये चेंज हमारी पैनक्रियाज में भी लाते हैं। सही से इंसुलिन ना बनने की वजह से भी ये कंडीशन आती है। सही से इंसुलिन ना बने, कम बने, इसकी वजह से टाइप वन प्रेगनेंसी में आता है। टाइप वन प्रेगनेंसी में आए उसे क्या कहते हैं? तो gestational diabetes. कितना कॉमन है gestational diabetes? तो स्त्रियों में, प्रेग्नेंट स्त्रियों में दो प्रतिशत ये gestational diabetes होता है। क्या दिक्कत होती है अगर gestational diabetes को सही से ट्रीट ना किया जाए? तो स्टिल बर्थ ये सबसे कॉमन दिक्कत है डायबिटिक कंडीशन प्रेगनेंसी में, यानी gestational diabetes में। स्टिल बर्थ क्या होता है? तो छठे, सातवें, आठवें या नौवें महीने में बच्चा जो मृत पैदा होता है उसे स्टिल बर्थ कहते हैं। Gestational diabetes की सबसे बड़ी दिक्कत स्टिल बर्थ है। इसके अलावा gestational diabetes की दिक्कत क्या हो सकती है बच्चे में? तो बच्चे में इटसेल्फ डायबिटीज़ आना, जुवेनाइल आ सकता है। बच्चे में बचपन से यानी जुवेनाइल थायराइड होना, ये भी हो सकता है। और अन्य तरह की जेनेटिक बीमारी भी gestational diabetes की वजह से बच्चों में आ सकती है। क्या प्रिकॉशन लें? Gestational diabetes अगर हम बीस साल पहले देखें और आज देखें तो उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क आया है। अगर पहले की बात करें तो आप देखेंगे कि दस हज़ार में से एक जो पेशेंट होती थी प्रेग्नेंट लेडी, उसे gestational diabetes होता था। यानी बीस पच्चीस साल पहले जहाँ दस हज़ार में से एक स्त्री को आप gestational diabetes कहा जाता था, होता था, वहाँ आज सौ में से एक स्त्री को होता है। तो संभालना बेहद ज़रूरी है।
क्या कारण हो सकते हैं gestational diabetes के? तो सबसे पहला आपका लाइफस्टाइल डिसऑर्डर ये कारण है। अगर आपकी लाइफस्टाइल बिगड़ी है, पीसीओडी हुआ है, इस वजह से जेस्टेशनल होना बेहद कॉमन है। हॉर्मोन्स ऐसे नहीं है कि एक दो दिन में बिगड़ते हैं, हॉर्मोन्स बचपन से बिगड़ना शुरू होते हैं। बहुत ज़्यादा जंक फूड खाना, लेट नाइट तक जागना, लेट नाइट तक टीवी देखना, बहुत अधिक टीवी देखना, बहुत ब्राइट लाइट में रहना, मतलब पीसी, लैपटॉप्स या हमारे स्क्रीन्स का बहुत ओवर यूज़, जिससे पिट्यूटरी ग्लैंड को सूडो एनवायरनमेंट मिले। सूडो एनवायरनमेंट का मतलब है कि दिन हो या रात हो, उसे ब्राइट लाइट मिलने से ऐसे लगे कि रात में भी दिन है, तो उसका इम्बैलेंस होना, कई सालों साल इम्बैलेंस रहना, जिससे हॉर्मोन्स बिगड़ते हैं, जो प्रेगनेंसी में आके इतने ज़्यादा बिगड़ते हैं कि पैनक्रियाज को भी बिगाड़ते हैं। यदि आप ये चीज़ें सही से संभालते हैं तो आप gestational diabetes से बच सकते हैं। कई बार ये इडियोपैथिक होता है, यानी सब कुछ संभालने के बाद भी जेस्टेशनल हो सकता है, पर ये कितने लोगों में, तो ये दस हज़ार में एक किसी को हो सकता है। सभी को ऐसा होगा क्या? ऐसा नहीं है। बट आज जो दस हज़ार से सौ तक कंडीशन आई है, यानी सौ में से एक आया है, उनमें भी अगर आप अवॉइड करना चाहते हैं तो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स पे काम करें, आप बिल्कुल भी अवॉइड कर सकते हैं। जेस्टेशनल में क्या ध्यान रखें? आपको मीठा बंद करना है, हाँ बंद करना है, लेकिन मीठा क्या बंद करना है और क्या नहीं बंद करना, इस पर भी ध्यान रखें। मिड ग्लाइसेमिक इंडेक्स के फल सब्जियां ज़रूर खाएं, क्योंकि शरीर को मधुर रस की उतनी ही ज़रूरत पड़ती है गर्भ के पोषण के लिए। सो मिड ग्लाइसेमिक इंडेक्स के फ्रूट्स वेजिटेबल्स खाएं, सही से इलाज करें, इंसुलिन अपने गायनाक से पूछ के प्रॉपर इंसुलिन डोसेज मैनेज करें, आयुर्वेद के रसायन लें, आयुर्वेदिक चिकित्सक के पास जाके रसायन लें। रसायन का मतलब है वो दवाइयाँ जो आपके पैनक्रियाज को ताकत देंगी, आपके गर्भ और गर्भाशय को ताकत देंगी, जिससे आपके बच्चे में वो डायबिटीज़ ना उतरे या अन्य कोई बीमारी ना उतरे। मैं ये भी सजेस्ट करना चाहूँगी सभी लड़कियों को, स्त्रियों को जो आगे गर्भ धारणा करना चाहती हैं, गर्भ संस्कार करने के बाद ही गर्भ धारण करें। इससे gestational diabetes, थायराइड या अन्य कोई आपकी प्रेगनेंसी में आने वाली बीमारी को अवॉइड कर सकता है या होने ही नहीं देता है। रादर आगे बच्चे के अंदर आने वाले जेनेटिक डिसऑर्डर्स को भी अवॉइड करने में आपकी मदद करता है। Gestational diabetes या प्रेगनेंसी में आने वाले डायबिटीज़ में आहार विहार क्या लें? आहार कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को कम रखें, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए जैसा आहार रहता है।
जिसमें पचहत्तर प्रतिशत फाइबर और पच्चीस प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट इसी तरह रखें। गुड फैट ज़रूर लें। अपना B twelve D three normal है, इस पर ध्यान दें। विहार में एक्सरसाइज, आतप सेवन यानी सन बाथ लेना, प्रॉपर एक्सरसाइज जो प्रेगनेंसी के लिए ज़रूरी है वो लें। दिवा स्वाप यानी दोपहर का सोना अवॉइड करें हो करें। अगर दिक्कत आती है तो वाम कुक्षी यानी थर्टी मिनट से ज़्यादा दोपहर की नींद ना हो। रात को सही समय पर सोएं, सुबह सही समय पर उठें। मोशंस ठीक हो रहे हैं, पेशाब में कोई दिक्कत नहीं हो रही है, इस पर ध्यान दें। नींद बहुत ज़रूरी है। जिन माताओं में नींद नहीं होती है, इंसोम्निया ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, उनकी बेटियों में, उनकी बच्चियों में gestational diabetes आने के बहुत चांसेस हैं। तो नींद पर काम करने के लिए बिल्कुल अपने कंसल्टेंट से बात करें, अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से बात करें, आपके आयुर्वेदिक डॉक्टर से बात करें, लेकिन सही से नींद आना बेहद ज़रूरी है। भूख सही रहना उतना ही ज़रूरी है। शुगर अपनी टाइम टू टाइम चेक करें, इंसुलिन का डोज समय समय पर अपने कंसल्टेंट से चेक करवाएं, कम करना है बढ़ाना है वो बिल्कुल करें। इसके अलावा अपने आप को पॉजिटिव मोटिवेटेड रखें। प्रेगनेंसी में अलाउड वो मेडिटेशन और एक्सरसाइजेस ज़रूर करें। नमस्कार।